What is going on everybody? आज कि इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा BISECT function के बारे में अब BISECT function क्या होते हैं और आप लोग को इसको अपनी programming में क्यो यूज करना चाहिए इस बारे में हम लोग बात करेंगे तो मैं भी क्या करता हूँ आप लोग को सबसे पहले चीज जो दिमाग में आती होगी और आप लोग को लानी भी चाहिए वो यह कि यार module किसी ने लिखा होगा उसने किस तरह की implementation लिखी है क्या उसके अंदर लिखा है वो सब आना आप लोग को सबसे पहले बहुत तरह होगी लिकिन जो built-in modules होते हैं वो optimized होते हैं लिक्स कॉंपेंशन सीखने की बात आती है तो आप लोग कहेंगा रही तो मैं कर लूँगा फॉर्लूप लगा के लेकिन वो कर लूँगा सोचने पर क्या होता है यही डिफरेंस होता है एक beginner पे एक noob में और एक advanced level programmer में की क्या आप लोग की सोच है आप लोग को सोच अपनी ऐसी बनानी पड़ेगी कि नई चीज़े सीखनी है और नई सही चीज़े सीखनी है यह नहीं कि किसी ने कुछ भी बना दी आप लोग सीखने बैट गए मैं आपर कुछ भी लिख रहा हूं और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मैंने लिस्ट जो है आपर sorted बनाई है तो उसका भी एक purpose है मैंने sorted क्यों बना यह list और जैसे कि आप लोग ने देखा कि यह list एक बनाती है मैंने अब मैं अगर इस list को print करूंगा तो यह list print हो जाएग कि मैं कहां insert करूं वो number कि यह list sorted रहे मैं एक और और इस बात को बोलूगा अगर मैं चाहता हूं कि मैं जैसे मानली जब मैंने number ले लिया मैं variable ही बना देता हूं यह पर number is equal to 4.7 मैं 4.7 को यह फिर 5 ले ले लेते हैं मैं 5 को कहां पर insert करूं कि यह list sorted रहे है इसका answer आपको पता का use कर सकता हूं तो अगर मैं यहाँ पर लिखाऊं print bisect.bisect और उसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूं bisect.bisect और मैं लिखाऊं कि अगर मैं list A में 5 insert करना चाहूं या फिर number insert करना चाहूं तब मुझे कौन सी index पर करना पड़ेगा जिसे कि आप लोग ने देखा output 3 आ गया 0 1,2,3 यानि कि अगर मैंने इसको insert कर दिया 5 को इस list में तो 5 की index 3 होगी लेकिन एक चीज मैं आप पर और point out करना चाहता हूं कि जो bisect module के functions होते हैं वो यह check नहीं करते हैं कि list sorted है या नहीं मैं इस बात को और आगे बताऊंगा इससे पहले मैं आप लोग को एक और function के बारे म insert function के बारे में अभी गया है कि हम लोग ने insert नहीं किया है bisect module क्या है करता है सिर्फ index बताता है आप लोग को कि कहां पर आप लोग insert करें कि आपकी list sorted रहे लेकिन अगर आप लोग actual में उसको insert करना चाहते हैं तब आप लोग क्या करना पड़ेगा तब आप लोग क्या कीजि इसमें जो है यह number insert हो चुका है तो 5 जो है आप इंसर्ट हो चुका है number यह और यह 3 index में जो है आया है अगर मैं इस 5 को 335 करूँगा और इसके बाद मैं run करूँगा तो यह देखिए कह रहा है 8 पे आप insert करो यानि कि सबसे end में insert करो तब ही list जो है sorted रहे की तो insert और bisect दो function ह हमारे bisect module के जो यह बताते है bisect यह बताता है bisect function यह बताता है कि आप लोग को कौनसी index पे वो number insert करना चाहिए कि list sorted रहे और insert क्या करता है actually उस number को insert करके आप लोग को दे देता है तो आप लोग को ने अगर insert चला दिया किसी list पर तो वो list update हो जाएगी तो यह था bisect module का bisect औ करेंगे कि आप लोग की list sorted है यहाँ पर मेरी list sorted है छोटे से बड़ते क्रम में आगे को जा रही है लेकिन अगर माल लीजे आपने आप 41 डाल दिया और यह sorted नहीं है अभी list तो यह कोई error throw नहीं करेगा या फिर कोई warning नहीं देगा आपको कि यह list sorted नहीं है आप इसको क्रिप नहीं रखा है तो आप लोग को bisect module सही से काम नहीं करेगा आपका bisect module इसलिए आप लोग को एक चीज़ ensure करना है कि आप लोग की list sorted रहे अब आप लोग सोचेंगे कि यह काम तो मैं कर सकता हूं तो एक exercise में आपको देता हूं आप एक बार इस काम को खुद करके देखे कि आ और time भी आप लोग measure कर दीजिए अगर आप लोग को नहीं पता time कैसे measure करते है python program का तो आप लोग जाईए मेरे चैनल पर मैंने बताया हुआ है कैसे measure करनते है ताइम किसी भी python program का वहाँ जाकर आप लोग जो है time देख लीजे time module या फिर आप लोग use करें या फिर time it use करें जो भी आप लोग use करें और देखें कि आपने जो implement किया और bicep करता है क्या वो same है क्या वो अच्छा है क्या आप bicep module से अच्छा कर पा रहे है जो कि आप बहुत ज्यादा मुश्किल है कर पाना लेकिन आप लोग जो इस तरह की exercise करके देखेंगे तो आप लोग को काफी पाइदा होगा अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीज़े क्योंकि मैं आने वाले टाइम में इस तरह के और सारी वीडियो जो है एड़ करने वाला हूँ प्लैन है डेटा साइंस के टूटियल डालने का मशीन लेर और मेरा प्लैन अभी आगे बहुत आजाद है लेकिन सपोर्ट मुझे चाहिए आप लोग का अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे चैनल को शेयर करते रहेंगे और इसी तरह हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे तो मेरे अंदर भी अंदर से एक आग निकले की वीडियो बनाने अगे अपने स्कुल ग्रॉप में, अपने स्कुल के कम्पीटर सानेंस में, ऐकर आप लोग काम कर रहे हैं आप अगर आप लोग नहीं बजाये तो घंटे को बजा दें अगर आप लोग चाहते हैं कि वीडियो आपको मिले so thank you so much guys for watching this video, for liking this video, for subscribing to my channel for all the love and support and I will see you next time